हेलो एवरीवन, वेलकम अगें टू लन्वे देतिमन तो देखिए हम लोग नाइन्थ क्लास के कुश्चन आंसर कर रहे थे राजिस्थान का सोतंतरता आंदोलर नैवम सौड़ परंपरा आपकी बुक है ये बहुत जादा इंपोर्टेंट बुक है चाहे आप रीट की तयारी कर रहे हों, रीट के सेकिन फेपर की तयारी कर रहे हों सेकिन ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड, आरेस तक तो वहाँ पर आपके राजिस्थान का जीके जो है उसमें से यहां से कुश्चन आपके पूछे ही जाएंगे ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिनादेरी के पूश्यन वन देखिए, बाकी दास किसके राजकवी और कावी गुरू थे बाकी दास किसके राजकवी थे और कावी गुरू भी थे तो ये जोदपुर नरेश मान सिंग के राजकवी भी थे और उनके कावे गुरू भी थे डूंग जी और जवाहर जी ने किस अंग्रेज छाबनी को लूटा डूंग जी और जवाहर जी जो की 1857 के सौतंतरता संग्राम में बहुत बड़े देशवक्त रहे हैं और बहुत ही बड़ चड़ कर जो है इन्होंने भाग लिया था तो ये किस अंग्रेज छाबनी को लूटते हैं तो ये नसीरावाद अंग्रेज छाबनी को लूटते हैं डूंग जी और जवाहर जी किस शेतर के निवासी थे किस शेत्र के निवासी थे डूंग जी और जवाहर जी तो ये सीकर शेत्र के निवासी थे ठीक है डूंग जी जो है सेखावटी ब्रगेड में रिसलदार थे और ये दोनों जो हैं चाचा भतीजे थे नेक्स्ट देखें 1857 की क्रांती की सुरुवात में किस कभी के दोहों में सपस्ट होती है यानि कि 1857 की जो क्रांती हुई तो उसका जो स्वागत है किस कभी ने किया अपने दोहों में तो यहां सूरे मल मिश्रण या सूरज मल मिश्रण जिनको कहा जाता है तो उन्हों ने 1857 क क्रांति का जो स्वागत है वह अपने दोहों में किया कौन से क्रांतिकारी काका भतीजे के नाम से प्रसिद्ध हुए तो हमने देखा सीकर के जो डूंग जी जवाहर जी थे वो काका भतीजे के नाम से प्रसिद्ध हुए थे 1857 की क्रांति में डूंग जी को अंग्रेजों ने किस दुर्ग में बंद किया था दूंग जी को अंगरीजों ने किस दुर्ग में बंद किया था तो इनको आगरा के दुर्ग में बंद किया गया था किस में किया गया था बंद आगरा के दुर्ग में इनको बंद किया गया था दूंग जी का निधन जो है वह कहा हुआ तो इनका निधन जो है वह जोदपुर के दुर्ग में हुआ था तो बहुत ज़द इंपोर्टेंट है क्योंकि दूंग जी जो है इनको आगरा के दुर्ग में बंद किया गया था लेकिन इनका निधन कहां हुआ जोदपुर के दुर्ग में हुआ था राजिस्थान का पहला सोतंदरता सैनानी कौन था जिसे सर्व पर्थम फांसी हुई राजिस्थान का सबसे पहला सोतंदरता सैनानी जिसको सबसे पहले फांसी हुई थी तो वह थे अमर्चन बाठिया और ये कहां के थे बीकानेर के थे नेक्स्ट देखिए कुश्यन नाइन अमर्चन बाठिया ने अपनी पूरी संपत्ती किसे देने का प्रस्ताव रखा था अमर्चन बाठिया जो की बीकानेर के थे होर्देश के जो पहला सुतंतरता संग्राम हुआ 1857 का तो यहां इन्हें सबसे पहले फांसी पर लटकाया गया था इन्हों ने अपनी पूरी संपत्ती तात्या टोपे को देने का प्रस्ताव रखा था विजे सिंग पतिक का मूल नाम क्या था विजोलिया आंदोलन में सबसे एहम जो भूमिका है विजे सिंग पतिक की रही है तो इनका जो मूल नाम था भूप सिंग था क्या नाम था भूप सिंग विजे सिंग पतिक ने किन संगठनों की स्थापना की थी विजे सिंग पतिक ने किन संगठनों की स्थापना की थी तो विजे सिंग पतिक ने वीर भारत सबा और राजिस्थान सिवा संग इन संगठनों की स्थापना की थी भारत की किसान आंदोलनों का जनक किसे कहा जाता है तो विजे सिंग पतिक को कहा जाता है किसान आंदोलन का जनक विजे सिंग पतिक के द्वारा कौन से समाचार पत्र चलाए गए तो इनके द्वारा राजिस्थान केसरी नवीन राजिस्थान और तरुन राजिस्थान जैसे समाचार पत्र जो है चलाए गए और इनके माध्यम से राजिस्थान में जन जागरती फैलाने का कारे इनोंने कि लोठु निठार्वाल का जन्म कहां हुआ था तो इनका जन्म जाट परिवार में हुआ था सीकर जिले में, 1804 एसवी में अर्जुनलाल सेठी द्वारा किस संगथन की स्थाफना की गइ थी? अर्जुन लाल सेथी ये जैपूर के थे तो किसे संगठन की स्थापना जो है वो की गई थी तो जैन सिक्षा प्रचारक समिती जो है इसकी स्थापना इन्होंने की जो की 1905 में की थी ठीक है जैन सिक्षा प्रचारक समिती के तात्व धान में किन सिक्षर संस्थानों की स्थापना की गई तो इसमें वर्दमान विध्याले वर्दमान छात्रावास और वर्दमान पुस्तकाले ये चलाए गए थे ठीक है जहां पर क्रामते कारियों को प्रैस सिक्षित किया जा सके तो जिन्होंने चैप्टर नहीं पढ़ा है चैप्टर पढ़िए उसके बाद आपको ये कुशन आंसर बहुत जादा आसान लगेंगे इनको बारवार रिवाइज करिए तभी आपको ये याद हो पाएंगे किसने अर्जुनलाल सेठी को जैपुर का प्रधान मंत्री बनाने की पेशकस की थी तो जैपुर की नरेश माधाव सिंग सेकिंड ने माधव सिंग द्वित्य ने इनको राज्य का प्रधान मंत्री बनाने की पेशकश की थी ठीके और इस पर जो है अर्जुनलाल सेथी ने मना भी कर दिया था कि अर्जुनलाल सेथी यदि नौकरी करेगा तो इन अंग्रेजों को भारस से बाहर कौन निकालेगा अर्जुनलाल सेथी की रचनाएं कौन सी हैं तो इनकी रचनाओं के नाम है सुद्र, मुक्ती, इस्तरी मुक्ती और महेंदर कुमार तो ये सबी पुस्तकें किस की हैं अर्जुनलाल सेथी की हैं केशरी सिंग बारहट का जन्म कहां पर और किस वर्स हुआ केशरी सिंग बारहट का जन्म कहां पर और किस वर्स हुआ तो इनका जन्म जो है देवपुरा गाउं में शहापुरा रियासत 1872 इसवी में हुआ और इनकी मृत्यू 1941 में हुई थी चेतावनी राचुंगटिया किसकी रचना थी? चेतावनी राचुंगटिया किसकी रचना थी? तो देखें यहाँ पर कुश्चन के जो है वो मैं बिल्कुल उसी का अंसर जो है वो बताती हूँ उसका रीजन क्या है कि आप लोग कुश्चन देखकर उसका अंसर ही याद करें आपके चार एक्जाम में आपको मिलते हैं तो आप जो है इधर दर ना भटकें और अपने सटीक उत्तर पर आ जाएं तो इसलिए यहाँ आप्शन जो है वो मेरे द्वारा नहीं दिये जाते हैं क्योंकि आपको याद इसी तरीके से होंगे अब एक्जाम में कुशन कैसे आएगा कि चेतावनी राच उंगटिया किसकी रचना थी ओप्शन में आजाएगा अर्जुनलाल सेथी विजय सिंग पत्थिक केसरी सिंग बारहट या फिर आपके आजाएगा अमर्चन बाधिया तो आपको उसका सही आंसर लगाना है तो इनकी किसकी रचना थी ये केसरी सिंग बारहट की रचना थी कुशन 21 देखिए चेतावनी राच उंगटिया नामक 13 सोरठे पढ़कर कौन सा साशक प्रभावित हुआ था तो जो की केसरी सिंग बारहट द्वारा लिखा गया था जिसमें उदैपूर के महाराना जो फते सिंग है इनको दिल्ली दरवार में सामिल होने से रोकने के लिए केसरी सिंग बारहट ने 13 सोरठे जो है वो पढ़कर उनको सुनाए थे और महाराना फते सिंग जो है उन्होंने जाने से फिरिंकार कर दिया था ठीक है केसरी सिंग बारहट ने किस संगठन की स्थापना की तो इन्होंने वीर भारत सभा की स्थापना की जो की 1910 में की वीर भारत सभा जो संगठन है उसकी जो स्थापना है वो किसने की केसरी सिंग बारहट ने की 1910 में नेक्स्ट देखें केसरी सिंग बारहट के पुत्र का क्या नाम था? केसरी सिंग बारहट के पुत्र का क्या नाम था? तो इनके पुत्र का नाम था परताप सिंग बारहट कुवर परताप सिंग बारहट प्रताप सिंग बारहट ने किसके सानिद्य में दे सिवा की सिख्षा प्राप्त की तो इन्होंने मास्टर अमीर चंद के सानिद्य में दे सिवा की सिख्षा प्राप्त की किस घटना के कारण प्रताप सिंग को अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया तो बनारस कांड जो है उसकी वज़े से प्रताप सींग को अंग्रेजों ने गरफतार किया था Q26 देखिए 22 वर्ष की आयू में प्रताप सींग की मृत्यू कब होई यानि प्रताप सींग की मृत्यू जो है वो बहुत छोटी उम्र में हो गई थी 22 वर्ष के थे जब ठीक है तो ये सहीद हुए थे और 1918 इस्वी में जो है ये सहीद होते हैं किस अंग्रेज अधिकारी ने प्रताप सींग से राज उगलवाने के लिए कहा कि तुम्हारी मा तुम्हारे लिए रोती है तो भारत सरकार का गुप्तचर निदेशक था सर चॉल्स क्लीवलेंड तो इसने जो है वो बहुत सारी घोर यातनाय जो है वो कारावास में इनको दी प्रताप सींग को और कहा कि अपने साथियों का नाम बताएं लेकिन फिर भी जो है ये अडे रहे इन्हों ने अपने साथियों का नाम नहीं बताया तो इस वज़े से बरेली जेल में Cleveland जो है उन्होंने emotionally blackmail करने के लिए इनको ये कहा कि तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए जो है वो सदा रोती हैं ठीक है लेकिन फिर भी जो है ये अपने जो है बातों पर अडे रहे और इन्होंने क्या जवाब दिया कि मैं जो है वो सैकडों माताओं के रोने का कारण नहीं बन सकता मेरी मा को रोने दो नागोर में चर्खा संग तथा खादी भंडार की स्थापना किसने की बाल मुकुन्द विस्सा ने नागोर में चर्खा संग और खादी भंडार की स्थापना किसने की नागोर में चर्खा संग और खादी भंडा की स्थापना बाल मुकुन विस्था ने काली भाई कहां की थी तो हमने कई बार जो है पिसले जो क्रासिज है उसमें भी हमने देखा कि काली भाई थी डुंगरपुर्जिलेगी रास्ता पाल गाउं से यह संबंदित थी यह एक भील जो है बालिका थी दूंगरपुर के रास्तापाल में पाठशाला किसने खोली थी तो यहां के लोगों को सिख्षित करने के लिए नाना भाई खाट ने यहां पर पाठशाला खोली रास्तापाल की पाठशाला में जो अध्यापक था वो कौन था तो यहां सेंगा भाई जो की कौन थे एक अध्यापक थे टीचर थे काली बाई का निधन कब हुआ काली बाई जो की 13 वर्स की एक भील बालिका थी और जिसने अपने जो मास्टर थे उनके जो अध्यापक थे तो उनके लिए जो है वो आगे लड़ने को आ गई थी ठीक है तो इनका निधन हुआ था 20 जून 1947 को कब हुआ था 20 जून 1947 को अपने गुरु को बचाने के प्रयास में जो है इनोंने अपना दम तोड़ा था Q33 देखिए रमा देवी का जन्म कहां हुआ था इनका जन्म जैपुर के वैद गंगा सहाई के घर पर हुआ था ठीक है और बहुत छोटी उमर में इनका विवहा हो जाता है और ये विदवावी हो जाती है फिर इनका जो है वो दुबारा से इनकी शादी जो है की जाती है किसे राजिस्थान का जतिन दास कहा जाता है किसे राजिस्थान का जतिन दास कहा जाता है किसे कहा जाता है जोदपुर के जो बाल मुकुन विस्सा थे जिन्होंने नागोर में चर्खा संग और ख़दार भंड की स्थापना जो है की थी तो इनको राजिस्थान का जतिन्दास कहते हैं बिस्सा का जन्म कहा हुआ था बाल मुकुन बिस्सा जो है इनका जन्म कहा हुआ था तो इनका जन्म पीलवा गाउं डीडवाना में हुआ था याद रखें इनका जन्म जो है पीलवा गाउं में हुआ था पूछा जा सकता है और डीडवाना क्या थी तहसील थी यहां इनका ज गोपा ने कौन सी पुस्तकों की रचना की और इनकी पुस्तकों के नाम जो है वो एक्जाम में आभी चुके हैं और बहुत ही ऐसी पुस्तके हैं जो कि आपको याद भी रहेंगी आजादी के दिवाने रगुनात सिंग का मुकदमा और जैसलमेर का कुंडाराज ठीक है पुस इसकी पुस्तके हैं ये सागर मलगोपा गी आजादी के दिवाने रगुनात सिंग का मुकदमा और जैसलमेर का गुंडाराज तो ये खुद कहां के थे जैसलमेर के थे सागर मलगोपा को किस जेल में कैरोसीन चड़क कर जिन्दा जला दिया गया था तो इनको जैसलमेर जेल में इनको बंद किया गया था और कैरोसीन चड़क कर जिन्दा जला दिया गया था ठीक है अप्रेल 1946 को नाना भाई खाट किस प्रजा मंडल से जुड़ी पाट साला का संचालन कर रहे थे किस पाट साला को बंद नहीं करने के कारण नाना भाई खाट की निर्मम हत्या कर दी गई थी तो रास्ता पाल की पाट साला जो है जब इनोंने बंद नहीं की तो इनकी जो है वो हत्या कर दी गई विध्यारती भवन जुन जुनु की स्थापना किसने की तो इसकी स्थापना करने वाले थे सरदार हरलाल सी तो इनका जन्म जो है जुन जुनु में होता है और यहां पर विध्यारती भवन जो जुन जुनु की स्थापना ये करते हैं दैनिक नव जोती समाचार पत्र का संपादन करने हेतू पत्रकार के रूप में प्रसिद सुतंतरता सैनानी कौन थे? दैनिक नव जोती समाचार पत्र का संपादन करने हेतू पत्रकार के रूप में प्रसिद सुतंतरता सैनानी कौन थे? कप्तान दुर्गा प्रसाद चौधरी कौन थे? कप्तान दुर्गा प्रसाद चौधरी अंजना देवी का जन्म कहां हुआ था? अंजना देवी का जन्म कहां हुआ था? तो ये repeat है question जो कि हम छोटी classes में देख चुके हैं कि अंजना चौधरी जो कि राम नरायन चौधरी की जो है वो पत्नी थी राम नरायन चौधरी किस से संबंदित थे? तो आपको जो है comment box में इसका आंसर देना है कि बेंगू किसान आंदोलन से संबंदित रहे राम नरायन चौधरी या बूंदी किसान आंदोलन से तो अंजना देवी का जन्म जो है वो कहा हुआ था? श्री माधवपूर सीकर में हुआ था 1897 में याद रखना अंजना देवी जो कि राम नरायन चौधरी की पत्नी थी और 1897 में इनका जन्म हुआ था सीकर्ज लेके श्री माधोपुर में अग्रिवाल परिवार में इनका जन्म हुआ था अंजना देवी का विवा किसके साथ हुआ था तो मैंने इसका अंसर भी आपको बताया कि राम नरायन चौधरी जो हैं इनके साथ इनका विवा हुआ था कुशन 44 देखिए समस्त रियासती जन्ता में गिरफ्तार होने वाली पहली महला कौन थी समस्त रियासती जन्ता में गिरफ्तार होने वाली पहली महला कौन थी अंजना देवी चौधरी ठीक है और हमने अभी एक कुशन जो है वो देखा था कि 1857 में राजिस्थान के प्रथम व्यक्ति कौन थे जिनको जो है अंग्रेजों ने फांसी पर लटकाया था तो वो कौन थे अमर्चन बाधिया 20 जून 1947 को किसकी रक्षार्त कालीबाई ने अपने प्राणों की आहुती दे दी थी तो उनके जो अध्यापक थे सेंगा भाई तो इनके लिए जो है इन्होंने अपनी प्राणों की आहुती दे दी थी सेखावाटी किसान आंदोलन के दौरान महलाओं का नेतरत्व किस ने किया किशोरी देवी ने किया किसोरी देवी ने सेखावटी किसान आंदुलन का नेतरत्व किया था किसोरी देवी किसकी पतनी थी किसोरी देवी किसकी पतनी थी तो ये सरदार हरलाल सिंग की पतनी थी किसोरी देवी किसकी पतनी थी सरदार हरलाल सिंग की पतनी थी जो कहां के थे जुनजुनु जिले के थे ठीक है Q48 देखिए 1934 में किसोरी देवी ने किस स्थान पर विशाल महला सम्मेलन का आयोजन किया 1934 में किसोरी देवी ने किस स्थान पर विशाल महला सम्मेलन का आयोजन किया तो जहां पर 10,000 से भी अधिक महलाएं जो हैं यहां एकटी होती है कट्राथल नामक इस्थान और यह कहां है सीकर में जानकी देवी बजाज का जन्म कहां हुआ था इनका जन्म 1893 में मद्य परतेश के जावरा नामक कस्वे में जन्म हुआ था और यह जमना लाल बजाज की पतनी थी जानकी देवी का विवहा जो है किसके साथ हुआ था तो आंसर मैंने अभी दिया आपको कि जानकी देवी का विवहा जो है जमना लाल बजाज के साथ 1902 में हुआ था ठीके ये मद्दे परदेस की थी और जन्म इनका कहा हुआ था मद्दे परदेस के जावरा कसवे में ठीके और विवहार किसके साथ हुआ जमनालाल बजाज के साथ रतन सास्त्री के पती का क्या नाम था तो इनके पती का नाम था हीरा लाल सास्त्री रतन सास्त्री का जन्म कब और कहां हुआ था तो इनका जन्म 15 अक्टूबर 1912 को खाच रोध मद्य प्रदेश में हुआ था रतन सास्त्री का जन्म जो है वो खाच रोध मद्य प्रदेश में हुआ था रगनात जी व्यास के यहाँ पर तो यह अंतिम कुश्यन था आपके इस चैप्टर का और इस चैप्टर में से देखिए बावन प्रस्ण जो है वो निकल कर आए हैं बहुत जादा इंपोर्टेंट है तो इन कुश्यन आंसर को अच्छे से देखिएगा आपके एक्जाम के लिए बहुत बहुत जादा इंपोर्टेंट है और आपके एक्जाम में यहाँ से कुश्यन जो है वो आता ही है चलिए मिलत है नेक्स्ट चेप्टर के साथ थेंक यू